Zend का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Zend का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो प्राचीन ईरानी भाषा है जिसमें ईरानियों के धर्मग्रंथ लिखे गए हैं, उस भाषा को Zend कहते हैं। इसके अलावा Zend जो है वो एक फ्रेमवर्क का भी नाम है, यानी कि Zend जो है एक ओपन सोर्स फ्रेमवर्क है और इसका PHP में इम्प्लीमेंट इसको किया जा सकता है। इसके अलावा Zend स्टूडियो भी है एक, यानी कि this is an integrated development environment for PHP developers, यानी कि जो PHP developers हैं उनके लिए एक ऐप भी है जिसे Zend स्टूडियो कहा जा सकता है। इसके अलावा Zend डेस्क जो है एक कस्टमर सर्विस और एंगेजमेंट प्लेटफॉर्म भी है, यानी कि तो Zend का या Zendesk का कई तरीके से इस्तेमाल हम कर सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।